Hello, I am Paresh Solanki, international export import trainer. इस वीडियो में आपको बताऊंगा opportunity in toys export. Yes, आप Export करना चाहते हो, प्रोडक्ट सिलेक्शन कर, करना चाहते हो, बोले कौन सी प्रोडक्ट में अच्छी अपॉर्चुनिटी, कौन सा प्रोडक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं, कौन सा प्रोडक्ट Export कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, आप टॉय प्रोडक्ट सिलेक्ट कर सकते हो। यस, आप Toys Export कर सकते हो। आप देखिए, Toys यहाँ पे बहुत ही बड़ा इंडस्ट्री है। यहाँ पे क्या होता है, लाइक सॉफ्ट Toys आते हैं, वुडन के Toys वगैरह आते हैं, प्लास्टिक के Toys आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक Toys आते हैं, बहुत बड़ा इंडस्ट्री है। तो आप इसको चूज कर सकते हो और Export कर सकते हो। यहाँ पे अपॉर्चुनिटी कहाँ पे, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि अपॉर्चुनिटी कहाँ पे। देखिए अभी क्या हो रहा है कि internet, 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 online, online, online. यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि देखिए दुनिया में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा है, दुनिया में लोगों की इनकम बढ़ रही है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, लोगों की स्पेंडिंग कैपेसिटी भी बढ़ रही है। आपको मैं प्रैक्टिकली बताऊँ, देखिए मेरे क्लाइंट से मैं यूरोप में बात कर रहा था, तो हम बात कर रहे थे Toys के बारे में। तो उसने बताया कि यहाँ पे हर फैमिली, आपको बता दूं, प्रैक्टिकली बता दूं कि यूरोप के अंदर स्पेशली जर्मनी की मैं बात करूं, यहाँ पे हर फैमिली 400 यूरो, 400 यूरो जो है पर लाइक पर्सन, मतलब पर चाइल्ड खर्च करते हैं। मतलब पर मंथ, आपको बता दूं, पर मंथ 400 यूरो का वो लोग एक्सपेंस करते हैं Toys वगैरह पे। और वहां पे उसने बताया गवर्नमेंट भी सब्सिडी देती है कि बच्चों के Toys के लिए गवर्नमेंट भी सब्सिडी देती है, मतलब गवर्नमेंट भी कुछ सपोर्ट देती है वहां पे। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और मैंने इंटरनेशनल स्टेटिस्टिक देखा तो एवरेज लोग three hundred, three hundred dollar per month के हिसाब से स्पेंड करें, लाइक यूरोप में, अमेरिका में, यूके में, जापान में, वहाँ पे पर लाइक एवरेज पर चिल्ड्रन के ऊपर लाइक 300 डॉलर का खर्चा किया जा रहा है लाइक Toys परचेज करने में। किस पे खर्चा किया जा रहा है? Toys परचेज करने में। तो इसका जो इंडस्ट्री है बहुत ही बड़ा है और आगे भी बड़ा होने वाला। अभी के हिसाब से बात करूं 90 बिलियन डॉलर, nine zero, nine zero billion dollar का इंडस्ट्री है। और सबसे ज़्यादा जो खरीदार है, सबसे ज़्यादा बायर जो है वो कौन है? अमेरिका है। और आज के दिन में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन है? वो है चाइना है। चाइना दुनिया को Toys सप्लाई कर रहा है, मतलब Toys Export कर रहा है। तो अब देखिए यहाँ पे आपको बताऊं स्टेटिस्टिक के बारे में बात करूं तो अराउंड twenty eight, twenty eight to thirty percent जो Toys है वो चाइना Export करता है और इंडिया अराउंड 3% है। इंडिया जो है अराउंड 3% है। तो यहाँ पे देखिए चाइना अप्रोक्सीमेटली 30% पे, हम लोग 3% पे। तो जो स्टेटिस्टिक मेरे पास है उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए आपको प्रैक्टिकल, तो यहाँ पे ग्रोथ के चांसेस बहुत है। क्या है? ग्रोथ के चांसेस बहुत है। तो यहाँ से इंडिया से Toys Export हो सकता है और अच्छी अपॉर्चुनिटी है और हम लोग कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बात करूँ टॉप 5 Toys इंपोर्टिंग कंट्री की मैं बात करूँ तो सबसे पहले आता है यूएसए, इसके बाद आता है जर्मनी, उसके बाद आता है जापान, उसके बाद आता है लाइक यूके एंड उसके बाद आता है नीदरलैंड, जहां पे हम Export कर सकते हैं। ये जो कंट्रीज मैंने आपको यहाँ पे बताई, वो जो कंट्रीज है सबसे ज्यादा Toys import करती है। तो ये, ये जो कंट्री है उसको हम Toys Export कर सकते हैं। और स्पेशली हम अमेरिका को भी टारगेट कर सकते हैं। देखिए, और अमेरिका और इंडिया का रिलेशन अच्छा होने वाला है, होगा। देखिए हमारी जो गवर्नमेंट है अमेरिका के साथ टाइप कर रही है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट है, जो भी हो जाए गवर्नमेंट का पूरा प्रयास है कि अमेरिका के साथ अपना अच्छा रिलेशन हो, तो अपना Export को बूस्ट मिलेगा, क्योंकि अमेरिका बहुत ही मेजर, ओवरऑल बात करूं मैं स्टेटिस्टिक के हिसाब से ओवरऑल बात करूं तो अराउंड 17% इंडिया जो Export करता है उसका seventeen, one seven, seventeen percent import America करता है। और मैं Toys की बात करूं तो अमेरिका जो है 25%, अराउंड 25% Toys import करता है वर्ल्ड का। मतलब दुनिया में जितना Export हो रहा है उसमें 25 तो सिर्फ import कौन कर रहा है, यूएसए कर रहा है। तो उसको हम टारगेट कर सकते हैं, यूएस को हम टारगेट कर सकते हैं। तो आप कोई नई प्रोडक्ट ढूंढ रहे हो सर कौन सी प्रोडक्ट में मैं Export करूं, तो आप Toys इंडस्ट्री को पकड़ सकते हो, उसको रिसर्च करो। देखिए पहले रिसर्च करो, आपको बता दूं इनिशियली आप कोई भी, अगर आप नए एक्सपोर्टर हो तो आपको मैं एडवाइस देना चाहूंगा, इनिशियली आपको कोई पता नहीं चलेगा कि कौन सी प्रोडक्ट में अपॉर्चुनिटी है। देखिए यहाँ पे कोई बोले हैंडीक्राफ्ट में तो वहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी है, Toys में तो वहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी है, फर्नीचर में वहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी है, गिफ्ट आर्टिकल वहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी है। और ये Toys गिफ्ट आर्टिकल में कंसीडर होते हैं। देखिए मैं आपको प्रैक्टिकल बताऊँ, अभी हमारे फैमिली में कोई छोटे बच्चे का बर्थडे था तो मैंने खुद आपको बताऊँ, मैंने खुद वो इलेक्ट्रॉनिक जैसी, जैसी भी आता है रिमोट से चलता है, वो खुद उसको गिफ्ट किया। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे देखिए एक तो वुडन आर्टिकल वगैरह जो Toys है उसका भी यूज होगा, और इलेक्ट्रॉनिक Toys जो है, इलेक्ट्रॉनिक Toys है उसका भी यूज होगा। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक Toys का भी अच्छा डिमांड है। फिर सॉफ्ट Toys, टेडी बियर वगैरह, आपको पता है सॉफ्ट Toys, टेडी बियर वगैरह भी गिफ्ट में दिए जाते हैं, तो उसका भी बड़ा डिमांड है। मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊं कि मैं शंघाई डिज्नीलैंड में गया था, तो वहां पे जो Toys मतलब मिकी माउस के वगैरह के Toys बिक रहे, तो मतलब वहां पे महंगे बिक रहे थे, फिर भी लोगों की लाइनें लगी हुई थी परचेज करने के लिए, शॉपिंग करने के लिए। बच्चे मतलब मेरे को ये चाहिए ये चाहिए, मतलब बहुत सारा शॉपिंग वहां पे Toys का हो रहा था। मतलब शॉपिंग जो हो रहा था, मतलब इसका बहुत ही अच्छा डिमांड है। देखिए यहाँ पे डिमांड भी है और अपॉर्चुनिटी भी है, तो हम इसका कैसे यूज कर सकते हैं। देखिए हमारी जो गवर्नमेंट है इंडिया में टॉय इंडस्ट्री को बढ़ावा दे रही है कि Toys बनाओ, मैन्युफैक्चर करो, इंडिया में बेचो और बाहर भी बेचो। आपको अच्छी बात बता दूं, इंडिया में भी Toys की बहुत ही अच्छी डिमांड है। देखिए आपको बता दूं, हमारी गवर्नमेंट ने लोकल लाइक मार्केट को प्रोटेक्ट करने के लिए import ड्यूटी बढ़ा दी है, Toys पे import ड्यूटी बढ़ा दी है, और क्वालिटी स्टैंडर्ड, कोई भी अगर कोई बंदा import करता है Toys तो उसको बीआईएस के जो मानांक है, क्वालिटी स्टैंडर्ड, उसका टेस्टिंग होके ही वो Toys इंडिया में आएगा। क्या होगा, जो प्रोडक्ट मतलब कोई Toys है वो टेस्टिंग होके ही इंडिया में आएगा, तो फिर वो, वो मुश्किल हो जाएगा, import करना मुश्किल हो जाएगा। तो इंडिया के अंदर भी यहाँ पे 130 करोड़ पॉपुलेशन है, तो Toys की डिमांड यहाँ पे भी है। तो आप Toys का बिजनेस यहाँ इनिशियली यहाँ पे भी शुरू कर सकते हो, और Export में जो डिमांड है ही है तो यहाँ से हम Export भी कर सकते हैं। हमारी गवर्नमेंट जो है Toys इंडस्ट्री को डेवलप करना चाहती है, लोकल फॉर वोकल, लोकल के लिए भी और Export के लिए भी। तो देखिए आप ये इंडस्ट्री में आ सकते हो, लोकल में भी बिजनेस कर सकते हो, और बहुत ही एवरग्रीन अपॉर्चुनिटी जो है इंटरनेशनल बिजनेस में, तो आप Export कर सकते हो Toys का। तो आप नए एक्सपोर्टर हो और प्रोडक्ट चूज कर रहे हो कि सर मैं कौन सा प्रोडक्ट चूज करूं, तो आप Toys का Export कर सकते हो। इसका जो इंडस्ट्री आपको बता दूं, इंडस्ट्री का जो फोरकास्ट है वो बढ़ने ही वाला है। क्या है, सिक्स परसेंट सेवन परसेंट से ये इंडस्ट्री ग्रो करने वाला है। तो यहाँ पे मैं बात करूं Toys Export की, तो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी भी है और हमारी गवर्नमेंट भी सपोर्ट कर रही है और डिमांड बढ़ रही है, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो आप इंडस्ट्री में आ सकते हो, बहुत ही बड़ा इंडस्ट्री है, आप इसमें Export कर सकते हो। आप नए एक्सपोर्टर हो और प्रोडक्ट सिलेक्ट करना चाहते हो तो आप टॉय टॉय प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर सकते हो और उसको Export कर सकते हो। देखिए यहाँ पे अच्छी अपॉर्चुनिटी है, गवर्नमेंट भी सपोर्ट कर रही है और डिमांड बढ़ रही है, तो आप टॉयज को Export कर सकते हो। Let's go global together. Thank you.